आज हम बैक सालतो लगा के दिखाएंगे ये स्टेंडिंग पोजिशन से लेगे कि मैड विट ग्रिप से अंडर ग्रिप लेंगे और वहा से हम बैक सालतो लगा के देखेंगे उससे पहले एक बार डेमो स्टेशन करके देखते हैं आई देखें अब आपने देखा कि यह मैंने बैक सालतो लगाई है ग्रिप लगाए जैसे यह पोनेंट क्या गरता है रास्लिंग में इस्टेंडिक मुझे बए यह ग्रिप यह पोजिशन आ जाती है तो हम क्या गरेंगे यह वाले हाथ से यह वाली ग्रिप यहां से चुड़वाएंगे औ और छीद दाभी हासे एक ओवरुग गड़ेंगे जैसे ओवर ग्रिप गड़ी यह क्या गड़ेगा अपोने अन्टैना बस्ता रहेगा और गर्द लगसामी ऐसाइड घूमता रहेगा जैसे गुमेंगा देखो अंदर हुक ग्रीब डालेंगे और यह पिछे वाले पैक और बैक साल तो मारेंगे इस वाले पैर से इस वाले पैर पे गए और पिछे की साइड देखका उल्टी थरो उल्टी थरो यह देखो यहां पर मैंने चार पोइंट लिए हैं अपोनेंट फाल करा है सिद्धा एक बार फिर देखें यह ग्रीक क्रोमन और फ्रीस्टाइल में लगेगी यह टैकनिक दोनों में यूज कर सकते हैं सिद्धा फाल भी होगा यह क्या था अपोनेंट जब हमने रैसलिंग करते हुए मुस्टाइम यह बड़ी फास्ट तरीके से लगाते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से लगती है एक बार फिर देखें जैसे ही देखो यह पोजिशन आ जाती है लड़ने की लड़ रहे हैं यह फटाक से यह वाली गृप ली मैंने अब क्या रहे हैं अपोनेंट मेरे को पु प्रेशर के साथ साथ मैं अपनी टेगनिक यूज गरूँगी जैसे पुछ कर रहे हैं दखा रहे हैं दिखा रहे हैं यह यह देखो अपोनेंट को मैंने फाल भी किया है और यह शिद्ध बाए फाल चीता है यह फ्रीश्टाइल की टेकनिक है एक बार ओर यूज करके देख लगेगी यह अपोनेंट कैंग दूसरी साइड से हमें रोक रहा है बच रहा है हम उस साइड से ही यह वाले गरिभ बी लेगे जैसे एपुछ करेगा यह आत यह चोड़ कअ सिर्फ हमें यह यह ढालना है यह राज चोड़के यह डालेंगे और सिधा यह वाले पएंसे Thank you.